नमस्कार दोस्तों, क्राउन सामान्य ज्ञान के इस बुक की सीरीज़ में आज हम कवर करने वाले हैं चैप्टर नंबर 5.5 जिसका नाम है जलमंडल। इसके अंतर्गत हम लोग पढ़ेंगे कि महासागर क्या होती हैं, महासागर में उत्पन्न होने वाली जो धाराएं होती हैं जिसको हम बोलते हैं महासागरीय धाराएं, उसको हम पढ़ेंगे। इसके अलावा दोस्तों हम पढ़ेंगे कि आखिरकार जितनी भी हमारी धाराएं होती हैं उनका उत्पत्ति किस प्रकार से होती है। इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे ज्वार भाटे को भी। तो चलिए बिना वक्त गवाए शुरू करते हैं आज का अपना ये वीडियो। और दोस्तों सबसे रिक्वेस्ट ये है कि जल्दी से ओपन करिए इस बुक को, और प्लीज़ जितने भी न्यू एस्पिरेंट हैं, न्यू स्टूडेंट हैं, वो प्लीज़ इस वीडियो को भी ना तो लाइक करें ना चैनल को सब्सक्राइब करें। ठीक है, वीडियो पसंद आए तो ही करिए, अदरवाइज प्लीज़ मत करिए। तो पेज नंबर आपको मिलेगा 148, जहाँ पे आपको मिलेगा ये चैप्टर 5.5 जलमंडल। चैप्टर 5.5 जलमंडल, इसको हम कहते हैं इंग्लिश में हाइड्रोस्फीयर। तो चलिए शुरू करते हैं दोस्तों। पृथ्वी के 70.8% भाग पर वर्तमान में जल है, जबकि 29.2% भाग पर क्या है, स्थल है। ये आपको अच्छे से ध्यान रखना है, वनडे एग्जाम में ये डाटा एक दो बार पूछा गया है। कितने भाग पर जल है, 70.8, एंड स्थल कितनी है, जमीन कितनी है, 29.2% भाग पर। दोस्तों यहाँ पे अगर हम बात कर रहे हैं जल के बारे में, तो एक बेसिक क्वेश्चन आपको और इस बुक के साइड में या फिर इसके साथ में लिख लेना है कि आखिरकार वर्ल्ड वाटर डे कब सेलिब्रेट किया जाता है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा इसका, पॉज करिए वीडियो को और कमेंट करके भेजिए हमको अपना राइट आंसर। जितने भी ओल्ड बच्चे हैं वो सब बच्चे मुझको कमेंट जरूर करिएगा। राइट आंसर इस क्या, 22 मार्च। ठीक है, क्या 22 मार्च। दोस्तों भारत में दुनिया की 16% आबादी रहती है, लेकिन हमारे पास केवल पूरे अर्थ में, पूरे वर्ल्ड में जितना भी पानी है, मात्र पीने योग्य पानी हमको 4% ही मिल पाता है। अब दोस्तों यहाँ अगर हम बात करें कि उत्तरी गोलार्ध में स्थल और जल का प्रतिशत कितना है, उत्तरी गोलार्ध में अगर हम बात करेंगे जल का 61% पाया जाता है, जबकि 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 उत्तरी गोलार्ध में स्थल आपका 61% है। और अगर हम बात करेंगे यहाँ पे जल, जल की जो प्रतिशत मात्रा होती है वो होती है 39%, राइट। जबकि दक्षिण गोलार्ध में ये 19 और 81% है। ध्यान रखिएगा ये बिल्कुल क्या यहाँ पर रेसिप्रोकल है, बिल्कुल विपरीत है। स्थल 61% था उत्तरी गोलार्ध में, लेकिन यहीं पर अगर हम बात करेंगे स्थल कितना है आपका दक्षिणी गोलार्ध में, तो ये आपको मिलेगा आपको 19%, और आपका ध्यान रखिएगा कि जो आपका ये जल है ये आपको मिलेगा 81%। दोस्तों इस वितरण के कारण उत्तरी गोलार्ध को स्थल गोलार्ध और दक्षिणी गोलार्ध को हम लोग जल गोलार्ध के नाम से भी जानते हैं। एसएससी सीजीएल में दोस्तों क्वेश्चन पूछा गया कि आखिरकार जो हमारा दक्षिण गोलार्ध है इसका एक उपनाम क्या है या फिर इसे अन्य किस नाम से जाना जाता है। तो ध्यान रखिएगा दक्षिणी गोलार्ध आपका क्या है, एक जल गोलार्ध है, क्योंकि यहाँ पे जल की मात्रा सबसे अधिक होती है इसलिए ये क्या है, जल गोलार्ध है। जबकि उत्तरी गोलार्ध को हम क्या बोलते हैं, स्थल गोलार्ध, क्योंकि यहाँ पर क्या है, स्थल की जो संख्या है वो काफ़ी अधिक है।
चलिए अब बात करते हैं कि वर्ल्ड के प्रमुख महासागर, प्रशांत महासागर, अटलांटिक महासागर, हिंद महासागर और आर्कटिक महासागर। इसमें दोस्तों वर्ग किलोमीटर जो एरिया वाइज है वो कितना है, प्रशांत महासागर का एरिया आप ध्यान रखिएगा और हिंद महासागर को आप करिए इसको अंडरलाइन और इसको अच्छे से याद कर लीजिएगा। अब दोस्तों यहाँ पर आपको एक चीज़ और करनी है अंडरलाइन इस बुक में अच्छे से लिख लीजिएगा कि जो प्रशांत महासागर है इसकी आकृति किस प्रकार की होती है। दोस्तों इसकी आकृति होती है त्रिभुज आकार की, और ऐसा कौन सा महासागर है जिसकी आकृति एस आकार की होती है, तो राइट आंसर है इसका अटलांटिक महासागर की। और सबसे गहरा सागर कौन सा है दोस्तों, तो आपका हो जाएगा प्रशांत महासागर। चलिए अब हम बात करते हैं यहाँ पर कि वर्ल्ड की सबसे बड़ी तटीय सीमा वाले देश कौन-कौन से हैं घटते क्रम में। सबसे अधिक या सबसे बड़ी या फिर सबसे लंबी जो तटीय सीमा है वो आपकी है कनाडा की, और सेकंड नंबर पर कौन सा है, नॉर्वे, और थर्ड में कौन सा है, इंडोनेशिया। ये सही सीक्वेंस आपको अच्छे से तीन देशों के बारे में पता होना चाहिए, कनाडा, नॉर्वे, इंडोनेशिया। अगर आप दोस्तों एमपी पीएससी की तैयारी कर रहे हैं तो वहाँ पर आपके एग्जाम में वर्ष था 2007, वहाँ पे क्वेश्चन पूछा गया था कि आप विश्व के सबसे बड़े तटीय सीमा वाले देशों को घटते हुए क्रम के आधार पर लगाइए। तो वहाँ पे आपको सभी देशों के नाम दिए गए थे आगे पीछे करके, तो सही सीक्वेंस आपको ध्यान रखना है। इसमें आपको रूस भी क्या करना है, अटैच कर लेना है, ठीक है, इसको भी आपको करना है, अंडरलाइन कर लेना है। अब बात करते हैं महासागरीय नीतल के उच्चावाज। दोस्तों महासागरों के तल को हम उच्च आत्मीय वृक्क कहते हैं, ठीक है। अगर हम बात करेंगे महाद्वीपीय मग्न तट क्या होता है दोस्तों, महाद्वीपीय मग्न तट यह महाद्वीप के किनारे वाला भाग होता है। जो भी महाद्वीप होगा उसका जो कॉर्नर वाला जो आपका हिस्सा होगा उसे हम बोलेंगे। इसकी औसत चौड़ाई जो होती है वो 80 किलोमीटर होती है। अगर हम बात करेंगे इसकी गहराई कितनी होती है, ये होती है 150 से लेकर के 200 मीटर, और इसका ढाल मात्र कितना होता है, 1 डिग्री या फिर उससे कम हो सकता है। देखिए किसी भी अगर आप लोग वर्ल्ड मैप देखते हैं ध्यान से, जितने भी आपके महाद्वीप हैं और महाद्वीपों के साइडों में क्या है, नीले नीला रंग आपको दिखाई देगा, वो क्या है, एक महासागर है ना कहीं ना कहीं, तो, तो उसके कॉर्नर का जो हमारे महाद्वीप का जो कोने वाला हिस्सा होता है वो कुछ क्या होता है, पानी में डूबा हुआ होता है, उसे बोला जाता है क्या, उसे बोलते हैं हम लोग महाद्वीपीय मग्न तट। और इसका जो दोस्तों जो आपका ढलाव होगा, ढाल होगा, वो कितना डिग्री होगा, वो होगा 1 डिग्री, ठीक है। और इसकी औसत चौड़ाई 80 किलोमीटर हो सकती है और गहराई 150 से लेकर के 200 मीटर हो सकती है। आगे हम बात करते हैं मग्न ढाल, महाद्वीपीय मग्न ढाल क्या होता है। दोस्तों जल मग्न तट तथा गहरे सागरीय मैदान के बीच तीव्र अचानक से कोई ढाल बहुत ही अधिक मात्रा में दिखाई देगा आपको, तो इसको बोलेंगे मग्न ढाल। इसकी ढाल प्रवणता 2 से लेकर के 5 डिग्री तक हो सकती है, गहराई इसकी 200 से लेकर के 3000 मीटर तक होती है।
ध्यान रखिएगा, जो हमारा मग्न तट है उसकी जो गहराई होती है वो कितनी होती है, डेढ़ सौ से लेकर दो सौ होती है, जबकि जो मग्न ढाल है इसकी जो दोस्तों गहराई होती है वो आपकी होती है दो सौ से लेकर के तीन हज़ार मीटर तक। और उसकी आगे की जो गहराई होती है उसे हम बोलते हैं क्या, उसको बोलते हैं गहरा सागरीय मैदान। और इसकी गहराई भी आप ध्यान रखिएगा तीन हज़ार से लेकर के छः हज़ार मीटर तक होती है। और ये महासागरीय क्षेत्रफल के लगभग 75.9% भाग पर क्या है, विस्तृत है, मतलब कि फैला हुआ है। अब इसके बाद हम बात करते हैं महासागरीय गर्त क्या होता है। दोस्तों जैसे लास्ट वीडियो में हमने देखा था ना कि नदी गर्त क्या होती है या फिर नदी गर्तिका क्या होती है, कैसे बनती है, तो वैसे ही ये एक उसका ब्रॉड रूप है। लास्ट वीडियो आपको अच्छे से याद होगा ना, बस ओशियन डिप्स। दोस्तों यहाँ पे लंबे खंड को हम क्या बोलते हैं, उसको बोलते हैं ट्रेंच, मतलब कि हम इसको बोलते हैं खाई। और प्रमुख गर्त के बारे में आपको ध्यान रखना है, एक आपका मरियाना गर्त है और इसकी गहराई के बारे में भी आपको अच्छे से ध्यान रखना है कि इसकी गहराई कितने मीटर है और ये कहाँ पे अवस्थित है या फिर कहाँ पे स्थित है। दोस्तों ये आपको मिलेगा उत्तरी प्रशांत महासागर में। और दोस्तों भूगोल पढ़ते समय मैंने आपको लास्ट टाइम ये कहा था कि मैप आपके हाथ में होना चाहिए। प्रशांत महासागर कहाँ है, इसका उत्तरी भाग कहाँ पे, मरियाना ट्रेंच आप देखिए ध्यान से, आपको मिलेगा पक्का मैप के अंदर। आप कोई सा भी मैप लो, सब जगह ये चीज़ पक्का दी होगी, क्रॉस चेक करिए एक बार, ठीक है। <coughs> चलिए अगर हम बात करेंगे जापान का एक गर्त है, मतलब कि रामापो, ये आपको मिलेगा उत्तरी प्रशांत महासागर के अंदर, ठीक है। इसकी जो गहराई कितनी होती है आप देख लीजिए, दस हज़ार पाँच सौ चौवन। नेक्स्ट आपका है क्या, स्वेर, ये मिलेगा आपको फिलीपींस के अंदर, ये उत्तरी प्रशांत महासागर में स्थित है, ये भी आपका गर्त। और सुंडा गर्त ये कहाँ पर है, जावा के अंदर स्थित है, पूर्वी हिंद महासागर के अंदर। इसकी जो गहराई होती है वो होती है सात हज़ार सौ पचास। अब बात करते हैं पृथ्वी पर जल का वितरण किस प्रकार से है। अगर हम बात करेंगे महासागर का जलाशय कितना होता है दोस्तों, ये होता है एक हज़ार तीन सौ सत्तर, ठीक है, घन किलोमीटर। और कुल प्रतिशत कितना है आपका 97.25%। उसके अलावा जो हमारी हिमनदियाँ होती हैं उन सब का जो परसेंट होता है जल, वो होता है मात्र 2.05%। अब दोस्तों यहाँ पे आपको कुछ चीज़ें मैंने हाईलाइट नहीं करी है, जरूरी नहीं था इतना, इस चीज़ को मैं सबको स्किप कर रहा हूँ। आप चाहो तो पीएचडी करने के लिए अपने की लाइन पढ़ सकते हैं। कोई बच्चों ने सर आपने ये क्यों स्किप कर दिया, ये इंपॉर्टेंट था, आपकी दृष्टि से इंपॉर्टेंट हो सकता है, बट ये वीडियो रिकॉर्ड किया जा रहा है उन बच्चों का जिनको कॉम्पिटेटिव एग्जाम क्रैक करना है, ठीक है, बस उनके लिए। अब दोस्तों बात करते हैं प्रशांत महासागर के बारे में। दोस्तों प्रशांत महासागर जो है पृथ्वी के एक तिहाई क्षेत्रफल पर पश्चिम से पूर्व सोलह हजार किलोमीटर चौड़ाई तथा उत्तर में बेरिंग जल मरुमध्य तथा दक्षिण में अंटार्कटिक या फिर अंटार्कटिका महाद्वीप के मध्य 14,800 किलोमीटर की लंबाई पर एक त्रिभुजाकार रूप में फैला हुआ है। इसलिए प्रशांत महासागर को त्रिभुजाकार भी कहा जाता है। मतलब इसकी आकृति कैसी है, त्रिभुजाकार की है। यही इसकी क्या है, वजह है।
दोस्तों प्रशांत महासागर के बारे में एक बात आपको और ध्यान रखनी है कि मैक्सिमम या फिर सर्वाधिक द्वीप कहाँ पर पाए जाते हैं या फिर किस महासागर में मिलते हैं दोस्तों, तो ये आपको मिलेंगे प्रशांत महासागर के अंदर, ये आपको ध्यान रखना है। और सर्वाधिक गर्त कहाँ मिलते हैं, देखिए मैक्सिमम द्वीप कहाँ पर हैं, आप लिख लीजिएगा बुक के साइड में मैक्सिमम द्वीप ये मिलते हैं आपको यहाँ पे प्रशांत महासागर में। और इसके अलावा मैक्सिमम जो गर्त होते हैं वो कहाँ मिलते हैं, वो आपको मिलते हैं प्रशांत महासागर में। एरिया वाइज और गहराई वाइज, मतलब कि वर्ल्ड का सबसे बड़ा और गहरा महासागर कौन सा है दोस्तों, वो आपका है Pacific Ocean, this is called Prashant Mahashagar. ठीक है, ध्यान रखिएगा इस चीज़ को, मोस्ट टाइम भी फैक्ट है। और इसके अलावा कुछ खास बातें नहीं है इस बुक में आपको हाईलाइट करने के लिए, आप चाहो तो पॉज करके एडिशनल फैक्ट को आप अच्छे से पढ़ सकते हो। और हाँ दोस्तों, आप एक चीज़ और ध्यान रखिएगा कि जो मैक्सिमम जो कटक होते हैं, ठीक है ना, एल्बोट्रस कटक पूर्वी प्रशांत महासागर में स्थित है। जितने भी कटक होंगे मैक्सिमम वो आपको मिलेंगे प्रशांत महासागर में। कटक से संबंधित ऐसे क्वेश्चन पूछता नहीं है, बट अगर आप स्टेट पीसीएस की तैयारी कर रहे हो तो आप वहाँ पर जीएस का जो मेंस में जो पेपर वन जो होता है आपका UPSC में, वहाँ आप उस चीज़ को अलग से पढ़ेंगे। ठीक है, चलिए अब बात करते हैं दोस्तों, जहाँ से आप कोचिंग करेंगे वहाँ से आप जरूर पढ़ेंगे इस टॉपिक को बाद में। अब बात करते हैं अटलांटिक महासागर के बारे में। दोस्तों ये महासागर वर्ल्ड का क्षेत्रफल का एक बटे छः भाग पर अवस्थित है। प्रशांत महासागर के क्षेत्रफल का एक बटे दो भाग पर क्या है, ये विस्तृत है और इसका क्षेत्रफल 820 लाख वर्ग किलोमीटर है। और अटलांटिक महासागर की आकृति किस प्रकार की होती है, जो अभी मैंने डिस्कस किया था आपको, ये होती है ऐस आकार की। ठीक है, वैसे मैंने एडिशनल फैक्ट के तहत के बाद डिस्कस कर चुका हूँ, शायद अभी मैं डिस्कस नहीं करा होगा। ठीक है, इसकी आकृति कैसी होती है, ऐस आकार की होती है। इसके अलावा आपको ध्यान रखना है कि thirty nine sorry thirty five degree दक्षिण अक्षांश पर इसका पूर्व पश्चिम चौड़ाई कितनी है, 5920 किलोमीटर है। और ये भूमध्य रेखा की ओर क्या होता है, संकरा होता जाता है। इसके उत्तर में ग्रीनलैंड है, ये आपको ध्यान रखना है। पूर्व में क्या है बच्चे, इसके अटलांटिक महासागर के पूर्व में क्या मिलता है, मैप करिए ओपन जरा। पूर्व में आपको मिलेगा यूरोप तथा अफ्रीका और पश्चिमी भाग पर आपको मिलेगा उत्तरी और दक्षिण अमेरिका। ये सभी अवस्थिति आपको अच्छे से आपके जहन में दर्ज होनी चाहिए। उत्तर में क्या है, ग्रीनलैंड है। देखिए ऐसे क्वेश्चन पूछा जाता है कि अटलांटिक महासागर के उत्तरी दिशा की ओर कौन सा देश स्थित है या फिर पूर्वी साइड कौन सा देश स्थित है। पॉज करिए, मैप को ओपन करिए। मैं चाहता हूँ कि आप मैप मार्केट से बाय करो, ठीक है, और तरीके से पढ़ो। और जो बच्चे तरीके से नहीं पढ़ना चाहते हैं, अपने अकॉर्डिंग पढ़ना चाहते हैं, तो वीडियो को भी क्लोज कर दीजिएगा, टाइम बचा लो, कुछ और चीज़ कर लो जरूरी काम, बाद में पढ़ लीजिएगा अगले साल, कौन मना कर रहा है आपको। क्योंकि बच्चे यूट्यूब पे ना फ्री कंटेंट जो मिलता है, ये एक्चुअली क्लास में शायद अनलिस्टेड कर दूंगा, कुछ टाइम बाद इसको करूँगा पब्लिक, ठीक है, मतलब कि एक साल बाद, दो साल बाद इसको करूँगा पब्लिक। अभी मैं इस वीडियो को पब्लिक नहीं करने वाला, ये तो तय है मेरा भी फाइनली, ठीक है, क्योंकि मैंने आपसे वादा किया था नवंबर मंथ में लास्ट ईयर, क्योंकि ये बुक्स का मुझे टाइम मिल नहीं पाया बिल्कुल भी। अब टाइम मिला तो कम से कम रिकॉर्डिंग चल सकती है। अब दोस्तों यहाँ पे आगे हम बात करते हैं थोड़ा सा और कि यहाँ पर और कुछ खास चीज़ें नहीं है। हाँ, आप देख सकते हैं मिड अटलांटिक रेज।
दोस्तों मिड अटलांटिक रेंज के अंदर आपको कुछ बातें ध्यान रखनी है। दोस्तों अंध महासागर के तली की सर्वाधिक विशेषता एक अनुदैर्ध्य उभार होता है। दोस्तों अनुदैर्ध्य से संबंधित आपको एक बात और ध्यान रखनी है, जो हमारी तरंगे होती है ना, जैसे कि टाइप ऑफ वेव्स आप बोलते हैं, एक बोलते हैं अनुदैर्ध्य तरंगे, एक होती है अनुप्रस्थ तरंगे। तो पानी की सतह पर उत्पन्न जो तरंगे होती हैं वो किस प्रकार की तरंगे होती हैं? वो विद्युत चुंबकीय तरंगे होती हैं, अनुप्रस्थ होती है या फिर अनुदैर्ध्य तरंगे होती हैं। इसको भी आप इस बुक के साइड में लिख लीजिएगा। अनुदैर्ध्य तरंगे बेटा ये नहीं होती है, ध्यान रखिएगा कि पानी की सतह पर उत्पन्न जो तरंगे होती है वो होती है अनुप्रस्थ तरंगे। कई बार मैं अपनी क्लास में इस चीज़ को डिस्कस करता हूँ, पूछता हूँ आपसे क्वेश्चन, तो बच्चे गलती कर जाते हैं, तो ये आपको ध्यान रखना है। इसके अलावा तरंगे कितने प्रकार की होती है, अनुदैर्ध्य और अनुप्रस्थ तरंगों को हम किस कैटेगरी में रखते हैं, यांत्रिक तरंगों में रखते हैं, है ना। और थर्ड जो आपकी होती है वो होती है विद्युत चुंबकीय तरंगे। इसके अंदर आपका प्रकाश मतलब कि आपकी लाइट आ जाएगी, हीट आ जाएगी, ये सब इसी कैटेगरी में आती हैं। बाकी दोस्तों ये आपका आ, ये भौतिक विज्ञान का टॉपिक रहेगा, बाद में कभी कवर करेंगे इसको जब हम पढ़ेंगे इस बुक में। अब दोस्तों हम बात करते हैं यहाँ पर कि उत्तर में आइसलैंड से दक्षिण में बोबेट द्वीप तक एस अक्षर के आकार में 14,400 किलोमीटर की लंबाई में ये क्या है, मध्य अटलांटिक कटक क्या है, फैला हुआ है। अभी जो मैंने कहा था ना कि कटक मैक्सिमम कहाँ मिलते हैं, प्रशांत महासागर में मिलते हैं। अब दोस्तों आपका एक है, एक है डॉल्फिन उभार या फिर डॉल्फिन उभार। दोस्तों ये हमेशा भूमध्य रेखा, जो आप देखेंगे ध्यान से, भूमध्य रेखा का जो उत्तरी भाग है वहाँ पे किस प्रकार का उभार पाया जाता है या फिर हमें किस प्रकार की कटक की शाखा पाई जाती है, तो इसको बोलते हैं क्या, डॉल्फिन उभार। दोस्तों भूमध्य रेखा के दक्षिणी भाग की तरफ देखेंगे तो वहां पे जो आपको आकृति मिलेगी और जो उभार देखने को मिलेगा वो मिलेगा चैलेंजर उभार। तो ये केवल दो उभार आपको अच्छे से ध्यान रखना है। और इसके अलावा ग्रीनलैंड के दक्षिण में स्थित जो कटक की शाखा होती है उसे किस नाम से जाना जाता है, उसे बोलते हैं क्या, टेलीग्राफिक पठार। ठीक है, तो ये तीनों नाम आपको ध्यान रखना है, डॉल्फिन, चैलेंजर और टेलीग्राफिक पठार क्या है। दोस्तों इस वीडियो को आप दोबारा कभी वॉच मत करना, कभी भी वॉच मत करना। ऐसा क्यों बोल रहा हूँ, ये जो आप बुक अपनी हाईलाइट कर रहे हैं वो हाईलाइट इसलिए कर रहे हैं कि आप सीधे बुक में से करेंगे रिवीजन। बार बार वीडियो को वॉच करोगे तो आइज़ में स्ट्रेस भी बनेगा, डाटा भी खर्च होगा और टाइम भी कहीं ना कहीं थोड़ा सा एंगेज ज़्यादा हो जाता है। तो बेस्ट रहेगा कि आप बुक्स को हाईलाइट करते चलिए और अपना रिवीजन बुक में से कर लीजिएगा। बाकी फिर आपको जैसा बेस्ट लगता है वैसे करिएगा। दोस्तों एक आपका है न्यू फाउंडलैंड उभार। दोस्तों ये आपका 50 डिग्री उत्तरी अक्षांश के पास मध्य अटलांटिक कटक और न्यू फाउंडलैंड उभार कहलाता है। इसके बाद दोस्तों आपको ध्यान रखिए अटलांटिक महासागर में बहुत कम गर्त पाए जाते हैं।
कौन से महासागर में सबसे कम गर्त मिलते हैं दोस्तों? ये मिलते हैं अटलांटिक महासागर में। सबसे अधिक गर्त कहाँ मिलते हैं? प्रशांत महासागर में। तुरंत करिए इस चीज़ को रिकॉल। और इनमें प्रमुख है आपके दक्षिण सैंडविच खाई, ठीक है, और आपको मिलेगा यहाँ पे क्या? रोमांस गर्त। थर्ड दोस्तों आपका महासागर है क्या? हिंद महासागर। दोस्तों हिंद महासागर चारों ओर महाद्वीपीय भाग, मतलब कि उत्तर में आपका एशिया है, पश्चिम में आपको अफ्रीका मिलेगा, पूर्व में आपको एशिया मिलेगा, दक्षिण पूर्व में आपको मिलेगा ऑस्ट्रेलिया, और दक्षिण में आपको मिलेगा क्या यहाँ पर अंटार्कटिका से क्या है, घिरा हुआ है। मैप को ओपन करिए, चेक करिए हिंद महासागर कहाँ पे आपका एशिया, अफ्रीका, ठीक है, ऑस्ट्रेलिया कहाँ पर, अंटार्कटिका कहाँ पर, चारों तरफ से क्या हिंद महासागर पर कवर आपको देखे, देखने को मिलने वाला है। दोस्तों नेक्स्ट पॉइंट अगर हम बात करेंगे यहाँ पर, इस पॉइंट को पूरा स्किप कर दीजिएगा, सर आप स्किप बहुत करवा रहे हो, जरूरी है इसलिए, वरना एक एक लाइन पढ़नी है तो भाई एक काम करो, आप खुद ही रीड कर लो। डिस्टेम्पर का डब्बा ले आओ येलो कलर का रंग वाला, बड़ा सा ब्रश ले आओ मार्केट से परचेस करके, सारी बुक को रंग रंग डालो, है ना, हैप्पी होली। चलो अब बात करते हैं यहाँ पर कि महासागरीय तापमान। दोस्तों महासागरीय जल का औसत तापांतर नगण्य है, लगभग वन डिग्री सेंटीग्रेड या फिर सेल्सियस होता है। सेंटीग्रेड और सेल्सियस है दोनों बिल्कुल सेम भाई भाई, एक का यूनिट न्यू है, एक को ओल्ड नाम से जाना जाता है। देखिए उच्चतम तापमान शाम को ध्यान रखिएगा, जो आप न्यूज़पेपर में पढ़ते हैं कि हायर टेम्परेचर इतना था, मैक्सिमम टेम्परेचर इतना था, न्यूनतम इतना था, तो उसका एक टाइम है। दोस्तों मैक्सिमम जो टेम्परेचर होता है वो शाम को दो बजे, और जो न्यूनतम टेम्परेचर मापा जाता है वो मापा जाता है आपको प्रातः पाँच बजे, ठीक है, फाइव ए एम और क्या टू पी एम। <coughs> ये आपको चीज़ें ध्यान रखनी है। अब हम बात करते हैं दोस्तों यहाँ पर कि सागरीय जल का उच्चतम वार्षिक तापमान अगस्त में और न्यूनतम जो तापमान होता है वो क्या होता है, फरवरी में आपको देखने को मिलेगा। सागरीय जल का न्यूनतम तापमान किस मंथ में पाया जाता है? चार ऑप्शन को दिए गए थे, जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल। यहाँ पे कहानी खराब। लेकिन ये वाला क्वेश्चन दोस्तों आपको पूछा गया है एसएससी टेन प्लस टू के एग्जाम में, ध्यान रखिएगा। और यही सेम एग्जाम आपका यूपी ट्रिपल एस सी लेखपाल का एग्जाम था, वहाँ पूछा गया था यही सेम क्वेश्चन दोस्तों। हाँ, लेखपाल वाले एग्जाम में आपसे हायर पूछा गया था, उच्चतम वार्षिक तापमान पूछा गया था अगस्त मंथ वाला, तो इसलिए थोड़ा ध्यान से पढ़िएगा, ठीक है। कॉम्पिटिटिव एग्जाम कोई हलवा नहीं है, बस थोड़ा सा गैस जला दी, कढ़ाई रख दी, घी डाल दिया, सूजी भून दी, पानी के छींटे मार दिए, चीनी के छींटे मार दिया, बन गया हलवा। बेटा मेहनत करनी पड़ती है। अब बात करते हैं दोस्तों यहाँ पे अक्षांश के बारे में। दोस्तों भूमध्य रेखा से उत्तरी ध्रुव या दक्षिणी ध्रुव की ओर जाने से सतही जल का जो तापमान होता है हमेशा क्या होता है, डिक्रीज होगा, कम होगा, क्योंकि ध्रुवों की ओर सूर्य की जो किरणें होती हैं, जो वेव्स होती हैं, ठीक है, वो क्या होती है, हमेशा तिरछी होती है। मोस्ट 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 टाइम भी है कि भूमध्य रेखा से उत्तरी ध्रुव या दक्षिणी ध्रुव की ओर जाने से सतही जल का तापमान क्या होगा, कम होगा, क्योंकि ध्रुवों की ओर सूर्य की किरणें क्या होती है, तिरछी पड़ती हैं। अगर स्ट्रेट पड़ेंगी तो क्या होगा, ये एरिया गर्म होगा। कभी भी गर्मी में अगर आप बाहर निकलते हो तो सूर्य जो होता है आपके सर के ठीक ऊपर ना हो, बोलते भाई शाम को निकल जा, थोड़ा सूरज तिरछा पड़ेगा तो गर्मी कम लगेगी तुझको, है ना, तो इसलिए कहते हैं। तो वैसी सेम क्या होती है, अगर किरणें तिरछी पड़ेंगी तो आपकी बॉडी में जो हीटनेस होगी वो कम बनेगी। अब दोस्तों यहाँ पे अगर हम बात करेंगे निम्न अक्षांश में स्थलीय भागों से घिरे सागरों का तापमान अधिक होता है, जैसे कि भूमध्य सागर 26.6 डिग्री सेंटीग्रेड, लाल सागर का 32.8 डिग्री सेल्सियस और फारस की खाड़ी का 34.4 डिग्री सेल्सियस। अब बात करते हैं पवन के बारे में। दोस्तों व्यापारिक हवाओं की पेटी में महासागरों के पूर्वी भाग में कम तापक्रम तथा पश्चिम भाग में आपको अधिक तापमान देखने को मिलता है। अब बात करते हैं पछुआ पवन क्या होती है। पछुआ पवन की पेटी में महासागरों के पूर्वी भाग में क्या होगा, अधिक तापमान मिलता है और इसको बोलते हैं पछुआ पवन। दोस्तों यहाँ पे आपको एक चीज़ और ध्यान रखनी है कि जो पछुआ पवन होती है, पछुआ पवन का जो सर्वश्रेष्ठ विकास होता है वो आपको मिलता है 40 डिग्री से लेकर के 65 डिग्री दक्षिण अक्षांश के मध्य पाई जाती है आपका ये पछुआ पवन। ठीक है, ये फैक्ट आपको ध्यान रखना, एग्जाम में पूछा जाता है कि आखिरकार जो पछुआ पवन होता है उसका जो रेंज है, ठीक है, दक्षिण अक्षांश के मध्य कहाँ से कहाँ तक पाया जाता है, तो आप बोलोगे 45 से लेकर के 65 डिग्री दक्षिण अक्षांश तक इसका क्या है, फैलावट है इस पवन का, राइट। आगे हम दोस्तों बात करते हैं थोड़ा सा महासागरीय धाराएं क्या होती हैं। कॉमन सी बात है दोस्तों, जिस स्थान पर गर्म धाराएं पहुंचती हैं हमेशा वहां का तापमान क्या होता है, बढ़ जाता है। जैसे आपकी गल्फ स्ट्रीम हो गई, उत्तरी अमेरिका के पूर्वी तट का तापमान क्या होती है, ये स्ट्रीम, ये धारा क्या होती है, बढ़ा देती है। अगला पॉइंट है ठंडी धाराएं क्या होती है। दोस्तों ठंडी धाराएं तापक्रम को नीचा कर देती है, टेम्परेचर को कम कर देती है, जैसे लैब्राडोर की धारा, ठीक है, उत्तर अमेरिका के उत्तर पूर्वी तट के तापमान को हिमांक के पास में क्या करती है, पहुंचा देती है। ये दो तीन फैक्ट आपको बस केवल ध्यान रखने हैं। बस आपको यहाँ पे ये ध्यान रखना कि महासागरों की सतह के जल का औसत वार्षिक तापमान लगभग कितना डिग्री सेंटीग्रेड होता है, ये होता है आपका 70.2 डिग्री सेंटीग्रेड। ध्यान रखिएगा, जो मैं अपनी लाइव क्लास करता हूँ आप लोगों के लिए लगातार, वहाँ पे इस टाइप के क्वेश्चन में बहुत, बहुत अधिक आप पूछने वाला हूँ। मतलब कहने का अर्थ ये है कि मैं आपकी भरपूर अब जान खाने वाला हूँ, ये बताओ वो बताओ। आपको दिखता होगा लाइव क्लास में हम पूछने के केवल चालीस क्वेश्चन पूछते हैं, बट वो कहीं ना कहीं चालीस क्वेश्चन आपके चार सौ क्वेश्चन बन जाते हैं, वो भी मात्र 45 मिनट के अंदर। रैपिड फायर रिवीजन, बोलने की स्पीड बहुत फास्ट है, सुभान अल्लाह कह सकते हैं हम लोग एक तरह से, ठीक है। इस वर्ड को प्लीज़ आप लोग किसी धर्म से लेके मत पहुंच जाना प्लीज़, ठीक है। जस्ट मैं बता रहा हूँ कि आपको बस पॉज कर करके जो भी एडिशनल फैक्ट आपसे पूछे जाएंगे उनका आंसर भी आपने मुझे कमेंट इस वीडियो के जस्ट नीचे करते रहना है। दोस्तों बढ़ते हुए अक्षांश के साथ में क्या होगा, तापमान 0.5 डिग्री प्रति अक्षांश क्या होता है, डिक्रीज होता है, घटता है। उत्तरी गोलार्ध का औसत वार्षिक तापमान 90 डिग्री सेंटीग्रेड तथा दक्षिणी गोलार्ध में ये आपको 16 डिग्री सेंटीग्रेड तक पहुंच जाता है। अब बात करते हैं महासागरीय लवणता के बारे में। दोस्तों सागर है तो उसमें क्या होगा, हल्का सा खारापन भी होगा, उसमें कुछ लवणता के कुछ अंश भी पाए जाएंगे। तो चलिए इसको जानते हैं। दोस्तों सागरीय जल के भार और उसमें घुले हुए पदार्थ के भार के अनुपात को हम क्या बोलते हैं, सागरीय लवणता कहते हैं। सागरीय लवणता में दोस्तों, सागरीय लवणता में कितने अंश होते हैं, इसमें दो अंश होते हैं। जल का खुद का एक वेट होता है, भार होता है, और उसमें घुले हुए पदार्थों का जो भार होता है, इसके अनुपात को, इसके रेशियो को हम क्या बोलते हैं, इसको बोलते हैं सागरीय लवणता। ये इसकी डेफिनेशन है, राइट। मेंस में जब आप लोग जीएस पेपर वन का एग्जाम देते हैं तो वहाँ पे इस टाइप के टर्म को अगर आप यूज़ करोगे तो आपकी जो आंसर राइटिंग होगी, जो आपके आंसर होगा मेंस का, उसमें चार चांद लग जाएंगे। जितना आप लोग मैक्सिमम न्यूमेरिकल फिगर का यूज़ करेंगे उसमें आपको क्या लग जाएगा, चार चांद लग जाएंगे। मैक्सिमम नंबर मिलने की संभावना बहुत अधिक बन जाती है। चलिए अगर हम इसके अलावा बात करते हैं यहाँ पर कि सागरीय लवणता की प्रति हजार ग्राम जल में स्थित लवण की मात्रा को हम किस रूप में मापते हैं। दोस्तों इसको मापते हैं जीरो, इस रूप में इसको मापा जाता है, जैसे कि 25, जीरो अपॉन डबल जीरो, अर्थात एक हज़ार ग्राम सागरीय जल में 25 ग्राम क्या है, लवण की मात्रा है। ये आपको ध्यान रखना है। अगर आपके सामने कोई फिगर ये आएगी तो इसका अर्थ क्या हो गया, इसका अर्थ ये हो गया कि 25 ग्राम क्या है, लवण की मात्रा है। मतलब 1000 ग्राम सागरीय जल लिया, उसमें 25 क्या है, 25 ग्राम का क्या है, लवण है। और ये प्रतिशत नहीं बल्कि मात्रा में हम इसको क्या करते हैं, काउंट करते हैं। दोस्तों महासागरीय लवणता के प्रमुख घटक में आपको ध्यान रखना है कि सोडियम क्लोराइड कितना होता है, 27.213 होता है, कुल 1000 में इतना ग्राम। प्रतिशत कितना है आपका 77.8, और कैल्शियम कार्बोनेट कितना होता है 0.123%, ठीक है, और 0.3%। बाकी दोस्तों आप अदर डाटा भी याद कर सकते हैं अगर आप करना चाहें तो, बट आपको ये एग्जाम में दो क्वेश्चन पूछे गए हैं तो मैंने केवल इसको करा है हाईलाइट। अब दोस्तों इसके अलावा हम सीधे मूव करते हैं यहाँ पर कुछ विभिन्न सागरों में लवणता कितनी मात्रा में पाई जाती है। दोस्तों वॉन झील ध्यान रखिएगा ये कहाँ मिलती है, ये आपको मिलती है तुर्की के अंदर, और उसमें लवणता कितनी होती है, 330 होती है। मृत सागर में 238 होती है लवणता। और जो सांभर झील है दोस्तों जो आपके राजस्थान में स्थित है, इसमें आपकी लवणता होगी दो सौ दो सौ पाँच, और जो लाल सागर है इसमें आपको मिलेगा 40। अब बात करते हैं कि आइसोलाइन क्या होती है या फिर आइसोहेलाइन क्या होता है, इसको बोलते हैं समलवण। मतलब कि समलवण एक काल्पनिक रेखाएं होती हैं जो कि सागरों की सतह पर समान लवणता, अगर ये सागर ए है और ये सागर बी है, इनमें अगर समान लवणता पाई जाएंगे तो एक काल्पनिक रेखा खींच दी जाती है, इसको क्या बोलते हैं, इसको बोलते हैं समलवण रेखा। ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। अब हम बढ़ते हैं महासागरीय धाराओं की ओर।
दोस्तों सबसे पहले हमको ध्यान रखना है कि धारा होती क्या है या फिर धारा की परिभाषा क्या होती है। दोस्तों सागर वे महासागर में जल होता है और जल की अगर एक निश्चित गति होगी या फिर निश्चित एक दिशा होगी या फिर निश्चित दिशा में अगर किसी भी पानी का जल का बहना, ये कहलाती है क्या आपकी धारा। सागर और महासागरों में जल के एक निश्चित दिशा में प्रवाहित होने की जो गति होती है उसे हम बोलते हैं धारा। अब सागरीय जल में विभिन्न प्रकार की हमको गतिशीलता या धारा मिलती है। पहली आपकी है धारा क्या? प्रवाह धारा, इसको बोलते हैं क्या? ड्रिफ्ट। जब पवन वेग से प्रेरित होकर के सागरीय सतह का जल मंद गति से परिसंचरित होता है उसे हम बोलते हैं प्रवाह। दक्षिण और उत्तरी अटलांटिक प्रवाह। नेक्स्ट पॉइंट दोस्तों आपका धारा की करंट क्या होती है। दोस्तों समुद्र का जल जब एक निश्चित दिशा में अपेक्षाकृत अधिक वेग से आगे बढ़ता है, मतलब कि अग्रसर होता है, तो उसे हम बोलते हैं धारा। ध्यान रखिएगा धारा में हमेशा एक डायरेक्शन होगी, वो भी स्पीड के साथ, तब वो बनेगी धारा, उसे बोलेंगे करंट। और इनका वेग कितना होता है? इनका वेग 28 से लेकर के 42 किलोमीटर प्रति घंटा की क्या होती है, इसकी स्पीड होती है। जैसे अल नीनो की धारा, एग्जाम में आपसे पूछता है कि जो धारा होती है, जो करंट होती है, उसका वेग या फिर इसका जो स्पीड होती है वो कितने किलोमीटर प्रति घंटा होती है, ये रेंज आपको देता है एग्जाम में। और ये एन सी ई आर टी के अकॉर्डिंग बिल्कुल राइट फिगर है, 28 से लेकर के 42 किलोमीटर प्रति घंटा की स्पीड से अगर जल का बहाव होगा तो वो बनेगी क्या? धारा। अगर इससे कम होगा तो हम उसको धारा नहीं बोलेंगे। नेक्स्ट पॉइंट है आपकी विशाल धारा। कॉमन सी बात है, नाम में आपको दिख रहा है स्ट्रीम। समुद्र का जल जब अधिक गति से एक सुनिश्चित दिशा में भूपृष्ठीय नदियों की भांति गतिशील होता है तो उसे हम बोलते हैं विशाल धारा, जैसे गल्फ स्ट्रीम। और दोस्तों ध्यान रखिएगा कि जो आपके महासागर के ऊपर जो धाराएं होती हैं, कुछ गर्म होती है कुछ ठंडी होती है, उसी के बारे में हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। और ये जो चैप्टर है आपका, ये मोस्ट टाइम पे चैप्टर है और इसको हाईलाइट साथ साथ हमारे करते चलिएगा। धाराओं के प्रकार, पहली जो धारा होती है वो होती है आपकी क्या? वार्म करंट, मतलब उष्ण धारा, गर्म धारा। और जो सेकंड धारा होती है वो होती है आपकी ठंडी धारा। और इसी के आधार पर समुद्र के समस्त जल को बांटा गया है। दोस्तों विषुवत रेखा से ध्रुवों की ओर प्रवाहित होने वाली धाराएं कहलाती हैं आपकी गर्म धाराएं, जैसे कि आपकी ब्राजील की धारा। वहीं पर ध्रुवों से विषुवत रेखा की तरफ, ध्यान रखिएगा, ध्रुवों से अगर विषुवत रेखा की ओर बहने वाली जो धारा होगी, जो जल होगा, उसे हम बोलेंगे क्या? ठंडी धारा। एग्जाम्पल जैसे लैब्राडोर की धारा। अगेन ध्यान रखिए इस चीज़ का कि वार्म धारा क्या होंगी, विषुवत रेखा से ध्रुव की ओर जाएंगी और ये ध्रुव से विषुवत रेखा की ओर बहेंगी। ये क्या है, इसके बिल्कुल अपोजिट है।
धाराओं की उत्पत्ति, सागर का जल सदा गतिशील रहता है। आपको ऊपर से भले ही स्टेबल दिखाई दे किसी भी महासागर का जल, लेकिन इंटरनल वो कहना क्या होता है, गतिशील होता है। कहते हैं ना कि किसी भी नदी का पानी कभी भी क्या होता है, गंदा नहीं होता, दूषित नहीं होता, क्योंकि वो लगातार बहते रहता है, नया पानी साफ साफ आपको मिलते रहता है उस नदी का। इसलिए लोग अधिक अधिकांश जो नदियों में होती है बिंदास बेझिझक डुबकी लगा लेते हैं, क्योंकि पानी बिल्कुल फ्रेश है उसका, लगातार पानी बह रहा है, लगातार पानी नया बन रहा है। तो ध्यान रखिएगा कि धाराओं की उत्पत्ति, सागर का जल सदा क्या होता है, गतिशील रहता है और इसमें जल का ताप और घनत्व में अंतर, वर्षा की मात्रा और पृथ्वी की गतिशीलता आदि कारक धाराओं को जन्म देते हैं। धाराओं के जन्म के लिए क्या क्या जरूरी है? जल का टेम्परेचर, घनत्व और आखिरकार रेन किस स्पीड से हो रही है, क्या रेन की मात्रा है, राइट। और दोस्तों रेन क्या जो वर्षा की जो मेजरमेंट करने वाला जो यंत्र होता है उसे हम किस नाम से जानते हैं, जल्दी से आप मुझे कमेंट करिएगा। और इसके बाद दोस्तों हम बात करते हैं सीधे अटलांटिक महासागर की धाराओं के बारे में। उत्तरी विषुवत रेखीय धाराएं, एक होती है दोस्तों ब्राज़ील की धारा, इसका नेचर किस प्रकार से है, या फिर ये अटलांटिक महासागर की धारा है, प्रशांत महासागर की धारा है, या फिर हिंद महासागर की धारा है। तो ये ऐसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं आपके एग्जाम में, ध्यान रखिएगा। जो ब्राज़ील की धारा है वो अटलांटिक महासागर में उत्पन्न होने वाली धारा होती है और उसका जो नेचर होता है वो होता है गर्म। नेक्स्ट है आपका गल्फ, गल्फ स्ट्रीम, स्ट्रीम अपने आप में दिख रहा है आपको गर्म, राइट। और आपका है क्या, फ्लोरिडा की धारा, ठीक है, ये क्या होती है, ये भी आपकी अटलांटिक महासागर में उत्पन्न होती है और इसका नेचर क्या है, गर्म धारा। नेक्स्ट पॉइंट दोस्तों आपको ध्यान रखना है कि लैब्राडोर की धारा ठंडी जलधारा होती है, किनारे की धारा भी क्या होती है, ठंडी होती है। फॉकलैंड की धारा क्या होती है, ठंडी होती है। कम से कम आपको सात में से ये छः चीज़ें आपको अच्छे से याद रखनी है, बल्कि ये फोर्टीन है। गर्म धारा और ठंडी को अगर हम मर्ज कर दें तो कितना रहेगा, फोर्टीन आ जाएंगे टोटल। आपको सेवन ध्यान रखनी है बस। दोस्तों यहाँ यहाँ पर हिंद महासागर की धाराओं के अंतर्गत आपको ध्यान रखना है कि अगुलहास की धारा, ये धारा किस महासागर से संबंध रखती है। अगर आपके एग्जाम में ये क्वेश्चन पूछा जाएगा तो आप बोलोगे कि हिंद महासागर, और उसका जो नेचर होता है दोस्तों वो होता है गर्म, क्या हॉट बोले तो वार्म। अगुलहास और मोजाम्बिक और मेडागास्कर ये तीनों धाराएं क्या होती हैं, गर्म धाराएं होती हैं और इनका संबंध कहाँ से है, हिंद महासागर से। Let's move on next screen दोस्तों। महासागरीय धाराओं का प्रभाव क्या होता है? पृथ्वी के ऊष्मा संतुलन पर महासागरीय धाराओं का बहुत पॉजिटिव या फिर नेगेटिव इम्पैक्ट भी हो सकता है। वो डिपेंड करता है कि वहाँ के आसपास का वेदर कैसा है और नेचर क्या है धारा का। महासागरीय धाराएं तापक्रम के वितरण का एक महत्वपूर्ण स्रोत होता है। जब गर्म धाराएं, ध्यान रखिएगा, ठंडे भागों में पहुंचती हैं तो वहाँ पे जो अधिक सर्दी होती है वो अधिक सर्दी वहाँ पे नहीं होने देती है, जैसा कि लाजमी है, ठीक है, कॉमन सी बात है। गर्म धाराएं अगर ठंड की तरफ एंटर करेंगी तो स्वयं ठंडी हो जाएंगी ऐसा नहीं है, बल्कि ठंड को कम कर देंगे, ये इसका नेचर होता है। पहला पॉइंट तो यहाँ पर ये है। और उसके अलावा अगर हम बात करेंगे वर्षा पर प्रभाव, गर्म धाराओं के ऊपर चलने वाली जो भी हवाएं होती हैं, जो भी पवन होती हैं, वो क्या करती हैं, एक मॉइस्चर बोले तो नमी धारण करके उस एरिया में क्या करती हैं, वर्षा करती हैं, रेन करती हैं। नेक्स्ट पॉइंट आपका है वातावरण पर प्रभाव क्या पड़ता है इसका। गर्म और ठंडी धाराओं के मिलन वाले जो स्थान होता है, मतलब कि जैसे एक सागर है इसकी धारा गर्म है और यहाँ पर एक सागर है इसकी धारा क्या ठंडी है, और यहाँ पर जो धारा का मिलन होगा यहाँ पर होगा कोहरा, फॉग। ठीक है, क्या होता है, एक फॉग सा पड़ता है। और जहाँ पर गर्म और ठंडी धाराएं आपस में मिलती हैं और इस स्थान पर आपका मत्स्य उद्योग सबसे अधिक देखने को मिलता है, मतलब कि यहाँ पे मछली सबसे अधिक पाई जाती है। जहाँ पर ठंडी और गर्म धाराएं मिलती हैं वहाँ पर मछली पकड़ने का एक विशाल क्षेत्र बन जाता है, मछली वहाँ पे सबसे अधिक होंगी और इस स्थान को बोलते हैं क्या, प्लैंकटन। अब बात करते हैं ज्वार भाटा के बारे में। सूर्य तथा चंद्रमा की आकर्षण शक्तियों के कारण सागरीय जल का ऊपर उठना और वापस बैक हो जाना, मतलब कि तथा गिरना, ये कहलाता है आपका ज्वार भाटा। सागरीय जल के ऊपर की तरफ अगर सागरीय जल उठेगा तट की ओर तो क्या होगा, ये बनेगा टाइड। अगर वापस जाएगा, पीछे लौटेगा तो उसको क्या बोलेंगे, इसको बोलेंगे भाटा। ये सिंपल सी चीज़ आपको ध्यान रखनी है। और ज्वार के प्रकार क्या होते हैं, ज्वार के प्रकार दोस्तों बहुत सारे होते हैं, बहुत सारे तो खैर नहीं, यहाँ पे टोटल आपके फोर प्रकार के ज्वार होते हैं, जिसमें आपको केवल दीर्घ, स्प्रिंग और आपको नीप मतलब कि लघु ज्वार ध्यान रखना है। दीर्घ ज्वार क्या होते हैं कि वे ज्वार जिसकी सीमा औसत ज्वारीय सीमा के स्तर से अधिक बढ़ जाती है, तो इसको बोलते हैं दीर्घ। और लघु क्या होते हैं कि चंद्रमा की समकोणीय स्थिति के समय होने वाला ज्वार, जब ज्वार उत्पन्न करने वाले बल एक दूसरे के संपूरक नहीं होते हैं तो तब बनता है कि आपका लघु ज्वार। तो ये आप देख लीजिएगा इसकी इमेज को एक बार। अब यहाँ पे ज़्यादा खास पॉइंट नहीं है इम्पोर्टेंट, हाँ आप बस ये पढ़ सकते हैं कि ज्वार का समय क्या होता है। ये पॉइंट शायद थोड़ा सा हाईलाइट करने से रह गया। देखिए, प्रत्येक स्थान पर प्रतिदिन 12 घंटे 26 मिनट बाद ज्वार तथा ज्वार के 6 घंटे 13 मिनट के बाद भाटा आता है। इनका समय आप ध्यान रखिएगा। उसके अलावा 24 घंटे में प्रत्येक स्थान पर दो बार ज्वार तथा दो बार भाटा उत्पन्न होते हैं। पृथ्वी पर एक ही समय में दो बार ज्वार उत्पन्न होते हैं और एक तो चंद्रमा के सामने और दूसरा ठीक सन जो मून के बैक साइड में पीछे की ओर उत्पन्न होगा। अब यहाँ पे हम बात करते हैं कि चंद्रमा का ज्वार उत्पादक बल सूर्य के बल से क्या होता है, हमेशा डबल होगा। <coughs> क्या होगा, दुगना होगा। और चंद्रमा के गुरुत्वाकर्षण और पृथ्वी तथा चंद्रमा के केंद्र प्रसारी बल के द्वारा हमेशा क्या होता है, ज्वार की उत्पत्ति होती है। ज्वार की एक बार तरीके से आप देख लीजिएगा इसका डेफिनेशन वगैरह, इसको आप ध्यान से पढ़िए, वीडियो को पॉज करके इस पैराग्राफ को, तो आपको अच्छे से क्लियर हो जाएगा।
दोस्तों यहाँ पे अगर हम बात करेंगे प्रवाल भित्तियाँ, कुछ उष्णकटिबंधीय सागरों के उथले सागर के तटों के सहारे कुछ हमारे प्रवाल पॉलिम के द्वारा निर्मित भित्ति को हम कहते हैं प्रवाल भित्ति। अगेन पढ़िए इसको, कुछ उष्णकटिबंधीय सागरों के उथले सागर तटों के सहारे, ठीक है, कुछ प्रवाल द्वारा निर्मित भित्ति होती है, उसको हम बोलते हैं प्रवाल भित्ति। इसके निर्माण में अनेक जीवों का योगदान होता है, जैसे कैल्शियम शैवाल, हरे शैवाल, ठीक है, स्ट्रेमाटोपोराइडिस एंड गैस्ट्रोपोड्स आदि। ये सभी क्या हैं, शैवाल की वैरायटी हैं। प्रवाल के विकास के लिए आपको क्या चाहिए, कुछ टेम्परेचर चाहिए, कुछ गहराई चाहिए और कुछ सागरीय लवणता होना जरूरी होता है। लेकिन प्रवाल के विकास के लिए टेम्परेचर आपके सामने ये क्वेश्चन पूछा गया दोस्तों यूपीपीएससी में, और UPSC prelims जीएस पेपर वन में क्वेश्चन पूछा गया है कि प्रवाल के विकास के लिए आखिरकार कितना तापक्रम आवश्यक होता है। यही क्वेश्चन गहराई से संबंधित पूछा गया आपके हाँ रियल एग्जाम में। तो उसका जो टेम्परेचर होता है वो होता है ट्वेंटी से ट्वेंटी फाइव डिग्री सेंटीग्रेड और गहराई कितनी होती है फिफ्टी टू सिक्सटी इसकी गहराई होती है। और स्वच्छ जल में औसत सागरीय लवणता कितनी होती है twenty seven and thirty percent. प्रवाल भित्ति के प्रकार, एक आपका दोस्तों प्रवाल भित्ति होती है तटीय प्रवाल भित्ति। ये प्रवाल भित्ति हमेशा जो महासागर होता है उसके तट पर पाई जाती है, बस ये ध्यान रखिए। और एक होती है आपकी अवरोधक प्रवाल भित्ति। दोस्तों सागरीय तट से कुछ दूर किंतु उसके समानांतर स्थित बृहद आकार प्रवाल भित्ति को हम बोलते हैं अवरोधक प्रवाल भित्ति। इसका एग्जाम्पल है आपका ग्रेट बैरियर रीफ, जो ऑस्ट्रेलिया के पूर्वी तट के सहारे स्थित है। ये किस प्रकार की प्रवाल भित्ति होती है, एग्जाम में पूछा गया क्वेश्चन कि ग्रेट बैरियर रीफ किस प्रकार की प्रवाल भित्ति है, तो आप ध्यान रखिएगा ये आपकी एक बैरियर रीफ है। दिस इज कॉल्ड अवरोधक, बैरियर कहते हैं ना, बैरियर मतलब अवरोधक। दोस्तों बस अब इस वीडियो को हम यहीं पे समाप्त करते हैं और अगले वीडियो में हम डिस्कस करेंगे वायुमंडल को, एटमॉस्फेयर को। अगर ये बुक आपके पास में नहीं है तो बुक्स आप बाय कर लीजिएगा मार्केट से जाकर के अपने हिसाब से, जो भी डिस्काउंट मिलेगा वो खुद डिसाइड करिएगा, ठीक है, खुद तो करनी वो दुकानदार डिसाइड करेगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो लाइक करिएगा, अपने फ्रेंड्स से वीडियो शेयर करिएगा। मिलता हूँ जल्द अपने वीडियो के साथ, तब तक धन्यवाद, bye bye and take care.